सब्सक्राइब करें हमारे अपने यूटूब चैनल अवर्ज कुमिल क्लासिस को और साथ ही बैल ऐकन के बटन को प्रेस करें जिसे आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को देख पाए हेलो दोस्तों नमस्कार मैं सुमित मेजवरी आप से भी का सवाइब करता हूँ हमारे अपने यूटूब चैनल अवर्ज कुमिल क्लासिस में दोस्तों हमने आपको हमारे प्रिवेस वीडियो में इंसर टैब में टेबल गुरूप के कुछ ओप्सन्स को करवाया था आज हम आपके साथ टेबल गुरूप में टेबल टेबल और क्विक टेबल को डिस्कस करेगे तो आईए बिना दिरी के बढ़ते हैं हमारे आज की क्लास की ओर आईए फ्रेंड्स अब हम इंसर टैब में टेबल गुरूप को आगे डिस्कस कर लेते हैं जैसे हम table option पे click करते हैं तो हमारे सामने कुछ options आ जाते हैं जिनने हमने हमारी previous class में भी discuss किया था। आईए अब हम convert text to table option को समझते हैं। इस option को समझने के लिए सबसे पहले हमें tabs option की health से एक table बनानी होगी। tabs option को हमने हमारी MS Word की class 8 में complete discuss किया था। यदि आपने हमारी tabs option वाली वीडियो को नहीं देखा है तो आप उपर show को रहे आई बटन के click करके उस वीडियो को जुरूर देखें। उस वीडियो में हमने आपको advanced tabs option को सिखाय था। आईए सबसे पहले हम इस option को समझाने के लिए tabs option की help से एक table बना लेते हैं। देखेगा friends हमने tabs option की help से एक table बना लेते हैं। अब अगर हम इसे table में convert करना चाहते हैं। तो सबसे पहले table को select करके हमें table group में जाकर convert text to table option पर click करना होगा। तो देखेगा हमारे सामने एक dialer box आ जाएगा। अब हमें इस dialer box में numbers of column को define करना जरूरी होता है। यहाँ पर fix column width वाले option में हम auto रखेगे जो की अच्छा रहेगा। अब friends जैसे ही हम ok पे click करते हैं तो यह table में convert हो गई है। देखेगा friends इस परकार से। अगर आप table को दोबारे से tabs वाले table में convert करना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको इस table को कर select करना होगा। देखेगा इस परकार से and then आपको layout tab में जाकर convert to text वाले option पे click करना होगा। and then click on ok देखेगा friends इस परकार से। देखेगा friends अभी हमने आपको tabs option के help से बनी हूँ table को टेबल में convert करना सिखाया था। आइए अब हम एक different way से भी इस option के use को देए है। देखेगा friends जैसे का हमने यहां कुछ text type कर दिया है और उन text के बीच में हमने slash symbol का use किया है। अब slash symbol की जगा कोई भी symbol use कर सकते है। अब अगर हम इसे table में convert करना चाते हैं तो सबसे पहले हम इसे complete select करेगे। अब table option में जाकर convert text to table option पे click करना होगा। अब जैसे कि आप जान गए हो सबसे पहले हमें यहां पर numbers of column define करने होते हैं। means हमारी table में कितने columns है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि हमारे tables में four columns है। अब हम इस separate options से यहां पर यह define करना होगा कि हमारे text के symbol से separate किये हूए है means अलग किये हूए है। जैसे के हमने text के बीच में select symbol का use किया है बट यहां पर select का कोई भी option नहीं है इसलिए हम यहां पर others वाले पर click करेगे और यहां पर select symbol type करेगे now click on okay देखेगा friends हमारे table बनकर त्यार हो गई है आईए friends तब हम next option को समझ लेते हैं next अपना आता है click table टरिक table पर जैसे हम click करते है तो यहां हमें पहले से कुछ बन यूटेबल मिल जाती है जिनका हम अपने file में user कर सकते है और इन table को हम अपने according edit भी कर सकते है देखेगा friends इस परकार से जैसा कि हम आपको practical करके दिखा रहे है देखेगा friends इस परकार से तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही जल्द ही मिलते हैं हमारी next class में आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और साथ ही वीडियो को like, share and subscribe बना मत मूलिएगा and also friends press bell icon जिससे आप हमारी latest वीडियो को देख पाए thanks for watching